ये जो dianthus का आपको बहुत ही ब्यूटीफुल पैटर्न नज़र आ रहा है, अंदर रेड, बाहर वाइट और पिंक, इस टाइप के फ्लावर को हम बोलते हैं डेल्टोइड और आर्कटिक फायर। तो इस तरीके की बहुत सारी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन और dianthus प्लांट्स की केयर से रिलेटेड कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो है वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। कैसे आप dianthus plant को जो है अपने गार्डन में सालों साल बनाए रख सकते हैं, वो सभी जानकारियाँ आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज हम बात कर रहे हैं dianthus flower की। देखिए dianthus flower जो है वो विंटर का बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है और विंटर में ये बहुत ही भर भर के फ्लावरिंग जो है वो देता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ इसके नेटिव प्लेस की। तो इसका जो नेटिव प्लेस है वो यूरोप, एशिया और अफ्रीका में ये जो प्लांट है आपको देखने को ज़्यादा मिलता है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात की अगर मैं इसकी कलर की बात करूं, देखिए मेनली इसके अंदर आपको वाइट, पिंक और रेड कलर जो है वो बहुत इजीली मिल जाता है। उसके अलावा भी कुछ और कलर इसे मिल जाता है, पर इनका जो सबसे कॉमन कलर है वो यही रहता है। आप इसको जो है डिफरेंट नेम से भी जानते हैं, कुछ लोग इसे गिली फ्लावर के नाम से भी जानते हैं और इसका जो बॉटनिकल नेम है वो प्लूमेरिया सर्बस और डेल्टोइड्स है। तो अब हम इसकी केयर की बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं लाइट की बात कर लेता हूँ। देखिए इसको जो है वो डायरेक्ट सनलाइट और मैं कहूँ कि फुल सनलाइट जो है वो बहुत अच्छी लगती है। कम से कम चार से छः घंटे की लाइट अगर आप इसको देते हैं सनलाइट, तो ये बहुत अच्छा ब्लूम करता है। वैसे ये पार्शल शेड में भी ब्लूम कर लेता है, पर ब्लूमिंग थोड़ी सी कम रहती है। तो अब मैं बात कर लेता हूँ इसकी सोइल की। देखिए आप एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप dianthus के लिए सोइल प्रिपेयर करें तो उसकी जो सोइल है वो पूरी तरह से वेल ड्रेन होना इसका ज़रूरी है, क्योंकि ये प्लांट बहुत ज़्यादा वाटर को जो है पसंद नहीं करता है और क्लेई सोइल को ये प्लांट बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। तो चिकनी मिट्टी या क्लेई सोइल का इस्तेमाल इस प्लांट को ग्रो करने में कम से कम किया जाना चाहिए, ताकि ये जो प्लांट है सालों साल तक आपके गार्डन में रहे। अगर इसकी रूट में पानी जमा हो जाएगा और ड्रेन नहीं होगा तो इसकी जो जड़ें हैं वो ख़राब हो जाती हैं और ये पूरी तरह से बेकार हो जाता है। तो मैं वाटरिंग की बात करता हूँ। देखिए वाटरिंग आपको इस प्लांट को तभी देना है जब सोइल जो है वो ड्राई अप होने लगे। वैसे इस प्लांट को जो है वो मॉइस्चर पसंद है, लेकिन ओवर वाटरिंग इस प्लांट को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप जो है इसको ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें। तो कम से कम तीन से चार दिन में या कहूँ कि वीकली वाटर रिक्वायरमेंट जो है वो उसका रहता है। सोइल को मॉइस्ट बना के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं बात करता हूँ टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना आपको ज़्यादा ज़रूरी है कि ये जो प्लांट है वो लाइट फ्रॉस्ट को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा कोहरा जो है ये प्लांट बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो जहाँ पर फ्रीज जोन है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोहरा पड़ता है, वहाँ पर ये प्लांट जो है वो अच्छे तरीके से सर्वाइव नहीं करता है। तो अगर आपके यहाँ पर ज़्यादा कोहरा पड़ता है तो उसको जो है वो फ्रॉस्ट ब्लैंकेट से आपको कवर कर देना चाहिए या ऐसी जगह पे रखना चाहिए जहाँ पर दिन में इसको पूरी सनलाइट मिले, लेकिन रात का जो कोहरा है वो उसके ऊपर बिल्कुल भी ना पड़े। और आपको एक बात बता देता हूँ कि ये जो प्लांट होता है वो समर के अंदर डॉर्मेंसी में चला जाता है। ये बहुत ही हाई टेम्परेचर को बर्दाश्त नहीं कर पाता है, खासकर मई और जून में जो गर्मियाँ पड़ती है इसकी डायरेक्ट सनलाइट जो है इस प्लांट को नुकसान पहुँचा सकती है। तो ऐसे में आप इसको पार्शल शेड के अंदर या अपनी बालकोनी में कंप्लीट शेड के अंदर भी रख सकते हैं। इस तरीके से जो आपका प्लांट है वो सालों साल तक आपके गार्डन के अंदर बना रहता है। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना चाहिए। उसके बाद मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र की। देखिए इस प्लांट को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। मैं बता देता हूँ कि ये प्लांट जो है वो बहुत ज़्यादा हैवी फीडर नहीं है। तो मैं कहूँ कि छः महीने में या साल में जब इसका ब्लूमिंग सीजन आता है विंटर, तब आप इसके अंदर जो है वो फर्टिलाइज़र कीजिए। और फर्टिलाइज़र जो है आपको केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि कम फर्टिलाइज़र के साथ ही ये अच्छी ब्लूमिंग करने लगता है। तो कोई भी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो है आप इसके अंदर डाल सकते हैं, या पहले से इसकी सोइल प्रिपेयर करते समय भी आप उस तरीके के फर्टिलाइज़र का जो इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। इस बात का ध्यान आपको रखना चाहिए। तो आपका जो प्लांट है वो सालों साल चलता रहेगा, अच्छी फ्लावरिंग करेगा और हमेशा हेल्थी रहेगा। तो अब मैं बात करता हूँ दोस्तों प्रोनिंग की। क्या इसको प्रोनिंग की ज़रूरत होती है? यस। तो अगर आप चाहते हैं कि इसके अंदर बहुत अच्छी भर भर के फ्लावरिंग हो तो आप इसका प्रोन कीजिए। पहला जो भी डेड फ्लावर है उन सबको आप रिमूव कर दीजिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अभी इसके अंदर सीड फॉर्म हो, क्योंकि अगर सीड फॉर्म होने शुरू हो जाते हैं, डेड फ्लावर को आप रिमूव नहीं करते हैं तो प्लांट अपना सारा जो कंसंट्रेशन है वो सीड फॉर्म करने में लगा देता है और जो फ्लावरिंग होती है वो कम हो जाती है। इस बात का ध्यान रखना आपको चाहिए। तो डेड फ्लावर जितने भी हैं उन सभी को रिमूव कर दीजिए। अगर आप सीड बनाना चाहते हैं इसके अंदर तो डेड फ्लावर को रिमूव मत कीजिए, पर सीड जो है आपको मार्च और अप्रैल में कलेक्ट करने चाहिए, तब गर्मी का सीजन जो है वो शुरू होता है।
तो प्रूनिंग, देखिए प्रूनिंग भी इसको पसंद है। आप इसकी जो ब्रांच है उसको नीचे से कट कर देंगे तो जितना आप इसको प्रून करेंगे ये जो प्लांट है उसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी होती है और जो फ्लावरिंग है ये पूरे गमले में भर भर के करता है। तो वो वीडियो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा कि प्रूनिंग के बाद जो रिजल्ट है वो आपको इसको कैसा मिलता है, इस बात का ध्यान रखना भी आपको चाहिए। अब मैं बात करता हूँ इसकी प्रोपगेशन की। तो आपको बता दूं कि सीड और कटिंग से ये बहुत ही इजीली प्रोपगेट भी हो जाता है और बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग करने लगता है। तो ये जो प्लांट सामने आपको नज़र आ रहा है, आपको बता देता हूँ कि सीड से मैंने ग्रो किया था, जिसका वीडियो भी मैंने डाला हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और कटिंग का वीडियो मैं बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो मैंने आपको शुरुआत में फ्लावर के बारे में बताया था। ये जो पिंक वाला फ्लावर आपको नज़र आ रहा है इसको फायर विच के नाम से भी जानते हैं, ये पूरा पिंक फ्लावर होता है। उसके बाद ये देखिए, ये जो मैंने आपको बताया था कुछ टाइप्स जो है मैं आपको साथ शेयर कर रहा था। ये वाला जो वाइट आपको नज़र आ रहा है ये है फास्ट लव, क्योंकि इसके अंदर ये वाइट और बीच में पैटर्न बना हुआ है इसका, तो ये वाइट वाले को हम फास्ट लव के नाम से भी जानते हैं। ये वाला जो मैंने बताया ये ग्रीन विच फायर है, पूरा पिंक होता है। इसके अलावा भी इसके अंदर जो है वो कुछ फ्लावर होते हैं। ये शुरुआत में मैं आपको दिखा चुका हूँ, डेल्टोइड और आर्कटिक फायर के नाम से भी हम इसको जानते हैं। और कुछ जो है वो प्योरली थोड़ा सा लाइट पिंक होते हैं, डबल पेटल भरा भरा फ्लावर होता है, उसे प्लूमेरिया और रोज़ के भी नाम से जानते हैं। और उससे जो है वो परफ्यूम वगैरह भी बनते हैं, उसके अंदर बहुत ही अच्छी स्मेल आती है। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.